कि previous 8 तर्ड में इस जाढ़्य चारडर सारों इनोर्गिनी केमस्ति में युनिट पर फर्स्ट और से तर्मोडायनेमिक इंश 001 केंटर कॉंप्लेक्स और इसमें अपने पढ़ रही थे है किजद्स अहीं से मस्ते कवार्ड या इंस्टैबिलिटी कॉंस्टेंट दो पड़ चुके थे आज तीसरे के बारे हम चर्जा करेंगे समग्र स्ताइतु इस्तिरांग का मुक्त उर्जा परिवर्थन से समद्ध रिलेशन रिलेशन और अवराल स्टाइट इस्तिरांग का मुक्त उर्जा परिवर्थन या मानक मुक्त उर्जा परिवर्थन स्टेंडर्ड फ्री एनर्जी सेंजेज डेल जी नोट या सामेश्ति रांग या समग्र इस्ति रांग बीटा या बीटा अन से निम्र परकार समद्ध कर सकते हैं कि मुक्त उर्जा परिवर्थन या मानक मुक्त उर्जा परिवर्थन मुक्त उर्जा परिवर्थन या मानक मुक्त उर्जा परिवर्थन मुक्तुर्दा परिवर्तन को आपको डी नोट करते हैं डेल जी डेल जी या डेल जी नोट से आप दर्शा सकते हैं मानक मुख तुर्दा परिवर्तन या सामें इस्तिरांग कोमा सामें इस्तिरांग के और समगर इस्ताइट वे इस्तिरांग बीटा या बीटा एंड में निम्र प्रकार से निम्र प्रकार संबने जाएं तो जो मुख तुर्दा परिवर्दन या मानक मुख तुर्दा परिवर्दन सामें इस्तिरांग या समगर इस्तिरांग बीटान से निम्र प्रकार से संबन जिता है डेल जी या डेल जी नोट इक्वल होता है माइनस 2.303 RTLNK या पिर RTLNK इस इकल टू RTLNK तो RTLNK जो है इसको अपन जीट के कि जिगर क्या रख सकते हैं और डेल जी इसकल टू माइनस RTLN बीटा या बीटा है दोनों के भी समख रशता है तो और Stability Constant के भीट में तो इसको डेल जी इसकल टू माइनस 2.303 RTLNK और डेल जी इसकल टू माइनस 2.303 RTLNK बीटा या बीटा है ऐसे भी उन क्या कर सकते हैं इसको रिप्रेजन्डेट कर सकते हैं इसको एक्योशन नमबर बन दे सकते हैं इसको मैंने एलन को लोग में कनवर्ट कर दिया इसलिए माइनस 2.303 RTLNK लेख सकते हैं और मुक्त उर्जा परिवर्थन इससे क्या होता है आता है मुक्त उर्जा परिवर्थन मुक्त उर्जा परिवर्थन free energy changes का डेल जी मुक्त उर्जा परिवर्थन का जो एन्ट्रोपी परिवर्थन है एन्ट्रोपी परिवर्थन डेल आज कॉमा एन्थेल्पी परिवर्थन डेल आज एन्थेल्पी परिवर्थन डेल्टा आज एवं जो ताप है उनमें सम्मन्द बताना है एवं ताप मान में निमने सम्मन्द होता है तो जो टेंपरेचर है डेल जी इसकल टू डेल एच माइनस टी डी एच इसको डेल एच नोट या डेल एच नोट यह भी ले सकते हैं इसके लिए तो यह जो आई है अपने यह एक्वेशन नमबर टू है क्या है यह तो एक्वेशन नमबर बन और टू इसको आप नोट कर लो एक बार इक्वेशन समी कर्ण एक वेशन समी कर्ण दो से समी कर्ण एक आई थी इपने डेल जी स्कल टू माइनस टू पॉण्ट त्री जिरो टी लोग के या बीटा या बीटा है दोनों को मैंने एक्वेशन लिख दी है और एक्वेशन नमबर टू जो आई थी इपने वो आई थी डेल जी स्कल टू डेल अच माइनस टी दी एक्वेशन एक और दो से क्या निकाल सकते हैं एक्वेशन लिख सकते हूं बीटा अनि यह की बात के लिखो या कुछ भी लिखो या बीटा अनिकाल लोग आप इसको क्या है जैसे और इस एक्वेशन से अपनेको अन्यक्ट एक्वेशन में लिख टी पॉन दी जिरो आटलो बीटा एन इसकल टू माइनस डेल H minus TDS इसको इस तरीके से भी आप लिख चकते हैं और इसको आगे इज़ी सोल करेंगे तो क्या दाएगा 2.303RT लो बीटा एन बीटा एन is equal to minus DEL H plus TDS यह एक नए equation आ गए अब इसमें से मेरे को क्या निकालना डेल्टा एस निकालना है मुझे चाहिए DEL H तो क्या हो जाएगा 2.303RT लो बीटा एन is equal to डेल्टा एस डेल H डीवाइड बाइटी इससे आप एन्थेल्पी सोरी एन्थेल्पी चेंजेज को डीनोड कर जकते हो अब इसमें क्या है कि जो अपने ये वाला है ये वाला और ये जो इस equation से इदे लिख देता हूँ इसे समीकरण से 2.303 और लो बीटा वे 1 बाइटी के मद्दे ग्राफ प्लोट करने पर एक स्टेट लाइन में क्या होता है डाल वाली सीधी रेका प्राप्त होती है स्लोप आएगी है सीधी रेका प्राप्त होती है तो ये हूँ आपने क्या हूँ आपने कि जो relation है relation overall stability constant with free energy समगर जो इस ताइप तो इस ती रांक है उसमें मोक तुरजा free energy सेंजेज में relation है ये वाला तो अब इस equation number 1 और equation number 2 जो अपने को मिली थी इनसे जो thermodynamically जो stability है या thermodynamically conclusion है यहों कर सकते हैं उसमा गती की निशकर्स और निम्र प्रकार से प्राप्टी थे अब देखो किसन एक स्मीकर दो से उसमा गती की thermodynamically निशकर्स निम्र प्रकार क्राप्ट होते हैं तो पहला जो रिजन अपने यह है कि कोई भी स्ताय संकुल का निर्मान होता है उस समय बीटा एन या बीटा का मान क्या होना चाहिए अधिक होना चाहिए संकुल के स्तायित्व के लिए संकुल की स्तायित्व के लिए बीटा या बीटा एन का मान अधिक होना चाहिए कोई भी जो कॉम्प्लेक्स है संकुल निर्मान के समय संकुल का जो फोर्मेशन होता है संकुल फोर्मेशन के लिए फोर्मेशन में निर्मान में स्टेबिटी के लिए या उसके स्तायित्व के लिए बीटा या बीटा एन का मान क्या होना चाहिए ज़्यदा होना चाहिए दूसरा जो है डेल जी का मान क्या है रिनात्माफ होना चाहिए डेल्टा जी का वेल्यू नेगेटी होने चाहिए और जो थर्ड है तो डेल जी की वेल्यू कैसी होने चाहिए नेगेटी होने चाहिए और थर्ड है डेल एज का मान आत्मा को ना जाए दिए डेलच की विल्लिव उच्छ लिनात्मा को और जो फोर है अपना वो क्या है कि पस्ट में ने लिका था संकुल के निर्माण में स्टेविटिक के लिए जदी बीटा और बीटा की विल्ली जादा है सेकिन में लिकाता है बीटा जो डेल्टा जी है का मान नेगेटिव होना चाहिए थर्ड में लिकाता है डेलच की विल्लिव और और कैसी होनी चाहिए नेगेटिव होनी चाहिए और डेल्टा एस या डेल्टा एस नोट का मान उच्छ दनात्मा नात्मा चाहिए डेल एस की वेल्यू उच्छ दनात्मा इसमें अपने पढ़ाता है इस लेक्चर के अंदर कि समगर ओवराल स्टेविटी कॉंस्टेंट है उसमें रिलेशन करना आपको फ्री एनर्जी के साथ में तो रिलेशन ओवराल स्टेविटी कॉंस्टेंट वे फ्री एनर्जी समगर रिष्ता है तो उस तरह का जो उर्जा परिवर्तन उसमें किस परकार से संबंदित होता है यह कंडिशन होगी उस कंडिशन में कोई भी कॉंप्लेक्स कंपाउंड जो बनेगा वो कैसा बनेगा इस पात पर इंडर्बर करते ही संकुलों के स्टाईतों को प्रभायूद करने वह न है त्लेकह कोंसे हैं ढूरिवर्ट सो तरीके कारा करते है ان्या दादो आयन के प्रकटी लिगेंडो की प्रकटी अन्य परश्तेती जन्य पर, जैसे मैं लोग के अनly परश्तेती जन्य कारकों। में कौन फून आ गई है। जिसे लिगेंड है साजी या मासूम लिगेंड है जैसे सिम्बायोसिश एंे कि इनोसेंट होते हैं। सब्सक्षय में क्या है कि मेटल जो होता है। केंदरी दातु आई है कि नेचर कैसी है और उस पर आवेश क्या है दातु के इलेक्टोन गरन करने के गुण क्या है दातु का इलेक्टोन की विन्यास में इसको डिस्टर्व करता है और दातु की विद्धित रिनाद मक्ता इलेक्टोन नेगटिवटी ओ सेंट्रल मेटल अट और किलेट वलेओं की संक्या क्या है किलेट वलेओं की संक्या की साथ इसका आकार क्या है त्रीवीम प्रभाव क्या होता है बलक्तित विन्यास क्या होता है टेंप्लेट इफेक्ट क्या होता है या पिल लिगेंड की पाइबंदी प्रभाव क्या होता है दीर की चक्री प्रभ कारग भी क्या है किसी भी दातु संकुल के स्तायत्व को प्रभावित करने वाले कारग होते हैं तो दातु संकुल के स्तायत्व को प्रभावित करने वाले कारग होते हैं एक होते हैं दातू, मेटल, एक होते हैं लिगेंड फेक्टर और एक होते हैं अन्य परिष्थिती जन्ने कार, अन्य परिष्थिती जन्ने कार, इसमें आता है आपके सरजीवन, या मासूम लिएंड, मासूम सिम्बायोसिस एंड इन नव सेंट लिगेंड, इसमें आता है आपके जो मेटल है, दातू आयन की प्रकरती है, और लिगेंड की प्रकरती है, इसमें पहला है आपके जो आवेश और आकार, सेकिंड है, लिगेंड की प्रकरती, लिगेंड की प्रकरती है, या अमलिय है, यह इस पर डिपेंड करता है, कि लिगेंड की नेचर की तरीके की है, नेचर की आदार पर लिगेंड दातू संकुलों की स्तायतों को क्या करता है, प्रबावित करता है, किलेट वलेओ की संक्या, किलेट वलेओ की संक्या, किलेट वलेओ का आकार क्या है, जो फाइव है इसका आकार क्या है, संक्या क्या है, और आकार क्या है, त्रीवीम प्रबाव क्या है त्रीवीम प्रबाव टेम्पलेट प्रबाव दीर्ग चक्री प्रबाव जो दीर्ग चक्री है दीर्ग चक्री प्रबाव लिगेंड की पाई बंदी पाइबोनिंग जो आपका इफेक्ट है वो भी क्या है किसी भी और भी हो सकते हैं बहुत सारे बलकृति विन्यास है और भी है यह सारे जो होते हैं लिगेंड की प्रकरति को क्या करते हैं लिगेंड की प्रकरति की अकोर्डिंग इसेंट्रल मेंटल एटम इसका आवेश क्या है और इसका आकार क्या है दातू के electron ग्राही गुन कौन से है जो तीसरा है दातू किस तरीके से electron को accept करता है accept करने के tendency कितनी है दातू का electronic configuration क्या है metal का electronic configuration क्या है electronic विन्यास भी इसके संकुल के stability को क्या है प्रभावित करता है CFSE किस्टल फिल्ड stabilization energy क्या है किसी भी complex के Lacey FSE की बेली जितनी ज्यादा आती है वो complex compound उतना ही ज्यादा stable होता है दातू की electron negativity तो EN of central metal item तो ये सारे factors मिलकर क्या करते है किसी भी complex compound की stability को क्या करते हैं ये डिस्ट अब करते है इस क्लास में यहां तक ही और नेक्स क्लास में इसके बारे में चर्चा करेंगे इसके बारे में इसके बारे में इसके बारे में अधिन करेंगे जब तक के लिए थैंक इसके सो मच भी नाइस दे